दोस्तों अगर आप पसंद करते हैं Samsung Galaxy Note series तो यह वीडियो आपके लिए क्योंकि Samsung Galaxy Note 10 जो आने वाला है यह बहुत ही ज्यादा धमागा करने वाला है धमागा वो नहीं जो Samsung की बैटरीज में हुआ था धमागा वो यह आने वाला एक ऐसे camera के साथ एक ऐसे sensor के साथ जो industry को हिला क आपके रख देगा क्या है वो सेंसर कैसा हो का Note 10 का camera हम सब डिसक्स करेंगे इस वीडियो में मैं हूँ आपका हुस्ट रवी और आप देख रहे हैं आट के इंफो जोन आपका अपना इंफोमेशन चैनल दोस्तों Samsung Galaxy Note 10 बहुत ही जबदस फोन होने वाला है वो इसलिए कि उसमें आपको मिलेगा एक 64 Megapixel का camera और एक नई सेंसर के साथ Samsung Galaxy Note 10 के अगर मैं आपको बात बताओं यह एक Korean company है जैसे कि मैं सभी जानते हैं और Samsung ने 64 Megapixel का ISOCELL Bright GW1 image sensor इस साल पेश किया है और उमीद लगाई जा रही कि आने वाले Samsung Galaxy Note 10 में यह सेंसर दिया जा सकता है यह एक नया सेंसर है किसी भी दूसरे सेंसर के मुकाबले mobile devices में high resolution image offer करेगा Samsung ने इस सेंसर को mobile camera के लिए industry का सबसे highest resolution sensor बताया है और यह 64 Megapixel का ISOCELL Bright GW1 sensor company के 0.8 UM pixel image sensor line-up का सबसे जादा resolution वाला sensor है यह pixel merging tetra cell technique पर काम करता है जिससे low light में 16 Megapixel की image ली जा सकेगी साथी जादा रोश्णी में 64 Megapixel की image आप ले सकते हैं यह 4 pixels को एक में merge कर के image create करता है company की बात करों तो यह real time में high dynamic range को 100 decibels तक support करेगा तो दोस्तों काफी जबरदस्त होने वाला है यह नोट 10 का कैमरा और यह नोट 10 आएगा दो screen sizes में 6.4 एंड 6.7 सो कंपनी हमें देने वाली है दो नोट 10 फोन तो देखते हैं आने के बाद कि यह phone real time में कैसा होगा कैसी perform करें तो यह जबरदस इंफोर्मिशन थी जो मुझे लिए आपके साथ शेर करने चाहिए अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि सब नोट लवर्स के लिए जानना जरूर है कि अंदो क्यामरा कैसा मिलने वाला है तो आज के लिए बसेता हैं मिते नेक्स्ट वीडियो में तो दें गुडबाइ वाइब विंडिफुल देख